Hello everyone, good morning. My name is Mohsin Sayyed and welcome to our Udaan Academy. So what we are going to study today? आज हम क्या सीखने वाले देखते हैं। तो चलिए बात करते हैं। आज हम देखेंगे our new topic, new content, standard 10th NCERT history, lesson number 1, part 3। अब तक हमने पार्ट 1 देखा, पार्ट 2 देखा और आज हम बात करेंगे पार्ट 3 की। ठीक है, if you remember that we started our this topic, first topic of history standard 10th NCERT, what it is, the rise of nationalism in Europe. Europe में राष्ट्रवाद की उदय। हमने इंट्रोडक्शन देखा, then we saw the overviews in part second. In part first we discuss the introduction and in part second we discuss about the overview of this lesson, what we are going to study. ठीक है, so now here today we are going to study our new topic of this lesson, new content है हमारा अगला पॉइंट रहेगा Civil Code of 1804, which is called known as Napoleonic Code. एक सिंपल टॉपिक रहेगा, 6-7 मिनट में कंटेंट मिलेगा आपको, समझ में आएगी कि क्या नेपोलियनिक, Nepoleanic Code क्या था, जिसे Civil Code of 1804 भी कहा जाता है, जो 1804 में इंट्रोड्यूस हुआ था, इसलिए इसे Nepoleanic Code या Civil Code भी कहा जाता है। सबसे पहले इस टॉपिक की हम बात करेंगे, इंट्रोडक्शन, इसका क्या कंटेंट है, इस ओवरयूज पॉइंट जानने की कोशिश करेंगे। Napoleonic destroy democracy but made administrative field more rational and efficient. इसने क्या किया था नेपोलियन ने, जैसा हम आपको याद होगा कि अब तक French Revolution, rise of nationalism started और किस तरह से changes, monarchical form of government, then government, then Jacobin cup, directorial से होते हुए अब नेपोलियन के पास ये सत्ता आ गई थी। ठीक है, अब नेपोलियन जो वहाँ का डिक्टे आर्मी कमांडर था वो डिक्टेटर बन चुका था। लेकिन इसने क्या किया था, destroy democracy but made administrative field more rational and efficient. इसने क्या किया था, democracy तो डिस्ट्रॉय की थी, इसने democracy को अगेंस्ट किया था, बट इसने जो एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस थे वो चेंजेस किस तरह से किए, अब उसके बारे में हम जानते हैं। मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि रिफॉर्म्स, सुधार किए इसने। कौन कौन से सुधार थे उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो पॉइंट जानने की कोशिश करेंगे कौन कौन से ऐसे रिफॉर्म्स थे। See, abolish the privilege based on birth, establish equality before law. Very good, अच्छा नेपोलियन ने यह काम तो बहुत अच्छा किया। इक्वालिटी बिफोर लॉ इसने लाई। Establish, abolish the privilege by birth, विशेष अधिकार या शेषाधिकार, जो जन्म के आधार पर जो अधिकार था, हमने देखा नाइन्थ में भी हमने देखा, हमने स्टार्टिंग में भी यहाँ इंट्रोडक्शन में डिस्कस किया था ना, कौन कौन से जन्म पर अधिकार, प्रिविलेज बाय बर्थ होते थे ना। फर्स्ट क्लियर जी First estate, second estate, clergy और नोबेलिटी, नोबेल जो पर्सन होते, जो people families belong from the rich, है ना, जो अमीर घराने के होते थे, जो सिर्फ और सिर्फ राजा रजवाड़ों के घराने से ही बिलोंग करते थे ना, तो उनको क्या रहता था कि प्रिविलेज बाय बर्थ दिया जाता था, विशेष अधिकार, मतलब जन्म पर अधिकार होते थे। तो सबसे पहले नेपोलियन ने क्या किया, ही abolish the privilege by birth, जो जन्म पर अधिकार रहेंगे वो समाप्त कर दिए। एस्टैब्लिश इक्वालिटी, कानून के समान, कानून के समान न्यायपालिका क्या है, सभी के लिए एक समान है, कानून के समान सभी एक जैसे रहेंगे, चाहे बूढ़ा हो, बच्चा हो, मेल फीमेल हो, कोई भी स्त्री पुरुष हो, रिच पुअर हो, का, किसी भी जाति धर्म का हो। यहाँ पे इसने क्या किया कि ये सारे लोग क्या रहेंगे, समान रहेंगे। कहाँ समान? न्यायपालिका, एक न्याय व्यवस्था के सामने ये समान लॉ इनके लिए इक्वालिटी बिफोर लॉ रहेगा। ये इसने एबॉलिश किया। वेरी गुड, ये बात समझ में आई। अब दूसरा, feudal system, serfdom and manorial dues were abolish. इसने क्या किया, जो feudal system था, feudal system आपको पता होगा कि हमने देखा सरंजामदारी या जमींदारी प्रथा की जो फ्यूडल होता था, लैंडलॉर्ड होता था, जमींदार, वो जमींदार क्या कहता था कि ये सारी जमीन मेरी है और आप सिर्फ यहाँ पे काम करोगे। ये हमने सीखा हमारे पार्ट सेकंड में, जमींदार फ्यूडल लॉर्ड होता था, लैंडलॉर्ड होता था, वो कहता था कि ये सारी जमीन मेरी है और आप बस यहाँ पे काम करो, बस जो टैक्सेस रहेंगे वो टैक्सेस भी उन्हीं को पे करने पर होते थे, हमने feudal system में देखा। तो इसने क्या किया, अब ये feudal system और ये मैनोरियल सिस्टम, सर्फडम, सर्फडम मतलब काम करते थे, वही काम करते थे और उन्हीं को टैक्स देना पड़ता था इन लैंडलॉर्ड्स के यहाँ पे, जमींदारों के यहाँ पे। तो इसने ये भी Abolish किया, ये भी बंद करवा दिया, फ्यूडल वेर Abolish, और जो भी ड्यूज होते थे वो सारी चीजें इसने क्या की, रोक दी। Then guild restrictions were remove, transport and communication system were improved. अब गिल्ड जो जैसे किसी भी तरह के जो आलतू फालतू टैक्स होते थे ना, जो आलतू फालतू टैक्सेस, वो भी इसने Abolish कर दिया और remove transport and communication system were improve and he improve the transport and communication system. क्योंकि देखिए नेपोलियन एक बहुत शातिर दिमाग का था, उसको ये चीज पता थी कि अगर देश की प्रगति करनी है, देश को डेवलप करना है, तो पहले क्या करना पड़ेगा, डेवलपमेंट इन इकोनॉमिक करो। जैसा कि हमने देखा ना, फ्रांस क्राइसिस से, इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ, जूझ रहा था। अब इसने क्या किया, अपना दिमाग लगाया और इसने क्या किया, पहला वहां की इकोनॉमिक को ग्रोथ की। अगर इकोनॉमिक को ग्रोथ होंगे तो सा-, एकदम सिंपल सी बात है कि पीपल क्या होंगे, इसके पास आएंगे, इसको देखने लगेंगे एज अ डेवलपर। तो इसने क्या किया, पहले वहां पे इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ानी शुरू कर दी। Standardize weight and measures, uniform laws and common national currency. इसने क्या, क्या किया, स्टैंडर्डाइज, एक हमने पार्ट टू में भी देखा कि एक स्टैंडर्डाइज वेट एंड मेजरमेंट लाया, कि नाप तोल की एक सिस्टम लाई इसने, नाप तोल, नाप तोल करना वो एक सिस्टम यहाँ पे लाई। और साथ में इसने क्या किया, एक इक्वल करेंसी, मतलब क्या किया, national, common national currency introduce की। Then ठीक है, यहाँ तक नेपोलियन ने किया। ये जो रिफॉर्म्स थे Nepoleanic Code, आप याद रखिएगा, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन में पूछा गया तो आप ये हेल्प ले सकते हैं कि इन सारी चीजों तक तो यहाँ ठीक, ठीक था कि नेपोलियन ने क्या किया। यहाँ पे पहला एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को सुधारने के लिए abolish the privilege by birth, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बाय बर्थ जो विशेष अधिकार थे उनको Abolish किया गया और इक्वालिटी बिफोर लॉ, सारे लोग कानून के समान इक्वल है, ऐसा इसने रिफॉर्म में कहा। Then feudal system जो जमींदारी प्रथा थी उसने इसको बंद कर दिया। आ, सभी लोगों के लिए क्या सर्फडम जो थे वहाँ के मजदूर, वहाँ के जो गुलाम थे, उनके लिए ये Abolish सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी थी, इसको भी बंद कर दिया। Guild restrictions were remove and transport and communication system improve किया इसने। Then जो आलतू फालतू टैक्सेस थे उसको भी इसने रद्द कर दिया, बंद कर दिया। और यहाँ पे स्टैंडर्डाइज वेट सिस्टम और क्या लॉस कॉमन नेशनल करेंसी इसने लाई। Then अब जो था ये सारी चीजें तो इसने कर दी थी, ये फ्रांस में ही नहीं कर रहा था, ये फ्रांस के अलावा जैसे न्यूजीलैंड हो, हॉलैंड हो, इन देशों में भी ये धीरे धीरे कर रहा था, क्योंकि मैंने लास्ट पॉइंट में आपसे कहा था army spread the idea of nationalism ना, तो अब तक क्या था ये फ्रांस से होते हुए पूरे यूरोप पर अपना कब्जा चाहता था, तो इसलिए दूसरे जो अदर कंट्रीज थे यहाँ पे भी इसने ये शुरुआत की थी इन सिस्टम, इन रिफॉर्म्स की। लेकिन स्टार्टिंग में तो इन देशों ने, यहाँ के देशों ने, यहाँ के लोगों ने इसका स्वागत किया था, मगर लास्ट में ऐसा क्या हुआ कि जो खुशी का माहौल था, जो लोग चाहते थे कि हाँ जो नेपोलियन है हमारे लिए एक अच्छा काम कर रहा है, जो गुस्से में बदल चुका। जब देखिए enthusiasm soon turn into hostility, hostility means गुस्सा। क्या हुआ ऐसा कि ये सारी चीजें अपोज जा चुकी थी अब नेपोलियन के। हुआ यह था increase taxation, censorship and force to join armies. उसने टैक्सेस इंक्रीज किए थे, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन सिस्टम तो अच्छी की थी देखिए, मगर मैंने कहा था स्टार्टिंग में शार्प था, उसने टैक्सेस बढ़ाए यहाँ पे, पीपल लोग नाराज हो गए। Censorship उसने लागू की। अब Censorship क्या होता है? अब Censorship मतलब क्या है कि कोई भी चीज, जैसे आपको मूवी बनानी है, आपको सॉन्ग बनाना है, आपको ड्रामा बनाना है, आप तब तक नहीं बना सकते जब तक नेपोलियन उसकी परमिशन या उसका एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड आपको परमिशन ना दे। तो विदाउट परमिशन आप ये नहीं कर सकते। एक तरह से हम मान सकते हैं कि उसकी परमिशन चाहिए, जो भी चीजें हमको करनी है वो नेपोलियन की परमिशन से ही होनी चाहिए। ये Censorship लागू की उसने। और उसने फोर्स टू ज्वाइन आर्मीज, मतलब वहां के जो लोग थे यूरोप पर अब कब्जा तो बनाना है, उसके लिए उसको आर्मी चाहिए होगी, लोग चाहिए होंगे, तो उसके लिए उसने क्या किया, फोर्स किया टू ज्वाइन आर्मीज। तो जिसकी वजह से क्या, अब आर्मी तो खुशी से लोग ज्वाइन होते हैं देशभक्ति करने के लिए, देश सेवा, लेकिन फोर्सफुली तो नहीं हो सकता। तो इसने क्या किया कि फोर्सफुली लोगों को ज्वाइन करने पे मजबूर किया। अब ये थे इसके नेगेटिव पॉइंट्स और ये थे इसके पॉजिटिव पॉइंट्स। हमने जो देखे रिफॉर्म्स वाले पॉजिटिव और ये नेगेटिव, आप इस तरह से भी इसको समझ सकते हो, ठीक है। अब लास्ट में इसका अंत होता है वाटर बैटल ऑफ वाटरलू। अब ये थोड़ा सा मैं पॉइंट यहाँ पे जोड़ा है मैंने, देखिए 1815 battle of Waterloo between Napoleon and Prab. अब ये प्रभ मतलब क्या, पी आर ए बी, Prussia, Russia, Australia and Britain एक तरफ थे और नेपोलियन एक तरफ। 1815 में इन चारों ने मिला मिलकर नेपोलियन का पराजय किया, नेपोलियन को हराया। और उसके बाद क्या हुआ, क्या ट्रीटी ऑफ वियना, वियना की ट्रीटी संधि हो गई, वियना संधि हो गई, जिसमें बर्बन डायनेस्टी रिस्टोर हो गई। जहां से देखिए हमने सफर शुरू किया था कि लोगों ने नाइन्थ में भी आपने देखा, टेंथ के इंट्रोडक्शन में भी लोगों ने क्या रिवोल्यूशन, क्रांति लाने की कोशिश की, क्रांति की शुरुआत हो चुकी, लेकिन लास्ट में वापस क्या हुआ, वियना की ट्रीटी हो गई और वहां से क्या होगा, जो वियना ट्रीटी में बर्बन डायनेस्टी थी वो वापस रिस्टोर हो गई, वो वापस सत्ता में आ गई, मतलब मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ही है ये, वापस से ही आ गया। तो ये जो रिफॉर्म्स थे और ये रिफॉर्म्स के चलते चलते एंड तक क्या हुआ ये आज हमने यहाँ पे देखा। ठीक है, हमने थोड़ा सा सिंपल वे में इसको समझने की कोशिश की है। आई होप सो सभी को ये समझ में आया होगा। ठीक है, आज हम यहाँ रुकते हैं और हम देखेंगे हमारा अगला पॉइंट पार्ट फोर क्या रहेगा, उसके बारे में हम हमारे अगले लेसन में, लेक्चर में चर्चा या डिस्कस करेंगे। सो तब तक के लिए अपना अपने परिवार का ख्याल रखें, सावधान रहें। ठीक है, thank you, thank you very much, have a nice day, bye bye.